नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे propeller shaft के बारे में। प्रोपेलर मीनिंग कहां से आया है? व्हीकल्स जो हैं वो सेल्फ प्रोपेल्ड होते हैं, मींस ओवन पावर से रन करते हैं। तो उसी तरह जो प्रोपेलर मीनिंग है उससे मीनिंग है कि पावर का transmission with the help of a shaft. एक शाफ्ट की सहायता से पावर का one place to another place transmission. अब जो propeller shaft है उसका मेन फंक्शन क्या है, कहां पे इसको यूज करते हैं व्हीकल में? हम propeller shaft को व्हीकल में पावर को एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे ट्रांसफर करने के लिए यूज करते हैं। अब वो कौन-कौन से प्लेस होते हैं? वो प्लेस होता है गियर बॉक्स से पावर लेके, और जितनी स्पीड में गियर बॉक्स से पावर लेता है उसी स्पीड को सेम आरपीएम पे ये डिफरेंशियल को ट्रांसफर करता है, ताकि जो हमारा व्हीकल है वो आसानी से रन कर पाए, उसमें किसी भी तरह की रन करने में प्रॉब्लम ना हो। तो आसानी से पावर को गियर बॉक्स से लेके, गियर बॉक्स का जो शाफ्ट है वहां से लेके और सीधा जो ट्रांसफर करता है वो डिफरेंशियल को करता है, जहां पे हमारे सन और प्लेनेट गियर्स डिफरेंशियल में लगे रहते हैं। ये इसका फंक्शन होता है। अब बात करते हैं main parts of a propeller shaft. जो propeller shaft है उसके दोनों जो एंड्स हैं वो दोनों एंड्स उन पे यूनिवर्सल ज्वाइंट्स से जुड़े रहते हैं। जो यूनिवर्सल ज्वाइंट्स होते हैं वो दोनों साइड के जो लगे रहते हैं वो यू शेप के रहते हैं। एक यू शेप जो है वो इस तरह की रहेगी और उसमें दूसरी यू शेप इस तरह की रहेगी। तो दोनों जो यू शेप के ज्वाइंट हैं वो आपस में जुड़े रहेंगे। अब ये यूनिवर्सल ज्वाइंट क्यों बनाए गए थे, इनका बेसिक फंक्शन क्या है? जो यूनिवर्सल ज्वाइंट्स हैं ये फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करते हैं इस पूरे कंप्लीट जो हमारा जो कंपोनेंट्स होते हैं propeller shaft के, इनको जो है फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करता है। अब फ्लेक्सिबिलिटी किस तरह प्रोवाइड करता है? एक शाफ्ट जैसे गियर बॉक्स का जुड़ा हुआ है तो वो दोनों जब आपस में जुड़े तो उसकी जगह फॉर एग्जांपल लेके चलते हैं कि मान लीजिए हमने गियर बॉक्स की जो पावर है उसका जो शाफ्ट है उसको सीधा डिफरेंशियल से जोड़ दिया और कोई ब्रेकर आया या फिर कोई गड्ढा आया तो वहां पे गाड़ी एक बार नीचे गई फिर ऊपर गई, तो उससे क्या होगा, उसमें वो ज्वाइंट्स में फ्लेक्सिबिलिटी नहीं रहेगी तो वो शाफ्ट टूट जाएगा क्योंकि उस पर पूरा लोड आ जाएगा। उस चीज को रिड्यूस करने के लिए, उस कंडीशन को रिड्यूस करने के लिए और फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाने के लिए यूनिवर्सल ज्वाइंट्स लगाए जाते हैं।
इसके बाद ये जो स्लिप ज्वाइंट्स हैं इनका क्या फंक्शन होता है? स्लिप ज्वाइंट का जो फंक्शन है वो जब व्हीकल जब कहीं ब्रेकर पे गया तो ब्रेकर पे गया तो ये क्लोज होने की कोशिश करेगा। क्लोज से मीनिंग की शाफ्ट जो है उसकी जो लेंथ है वो शॉर्ट होने की कोशिश कर रही है। जैसे ही व्हीकल ब्रेकर से नीचे उतरा तो वहां पे फिर से ये जो है अपनी लेंथ है वो इंक्रीज होने की कोशिश कर रही है। तो जो भी कंडीशन हो, जहां पे जो शाफ्ट है उसकी लेंथ इंक्रीज होने की कोशिश करेगी या डिक्रीज होने की कोशिश करेगी, तो उस लेंथ वेरिएशन के लिए स्लिप ज्वाइंट्स लगाए जाते हैं। स्लिप ज्वाइंट से मीनिंग क्या होता है? स्लाइडिंग ज्वाइंट्स, जो कि स्लाइड करे, मींस दो पार्ट हैं, दो पार्ट आपस में एक दूसरे के ऊपर स्लाइड करें, रेसिप्रोकेट करें, टू एंड फ्रो मोशन में मूव करें। तो वो टू एंड फ्रो मोशन में मूव करके एक दूसरे पार्ट पे स्लाइड करके उस कंडीशन को बचा लेते हैं। तो जैसे ये फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करते हैं, जैसे शाफ्ट किसी एंगल पे गया तो भी यूनिवर्सल ज्वाइंट्स ने उसको बचाया, तो ऐसे ही जब व्हीकल प्रेशराइज हो रहा है एक तरह से, तब ये क्लोज हो जाएगा, उस जगह शाफ्ट जो हमारी डिक्रीजिंग ऑर्डर में चाहिए। और जैसे ही व्हीकल जो है वो उसमें जो कंप्रेशन एक तरह का आया था, जब वो कंप्रेशन हटेगा तो ये भी इंक्रीज होने की कोशिश करेगा, तो इसकी लेंथ जो है वो लंबी हो जाएगी। तो ये इसका सबसे बड़ा बेनिफिट रहता है propeller shaft का कि इजीली इसकी लेंथ लंबी हो जाती है, इजीली इसकी लेंथ शॉर्ट हो जाती है, ताकि व्हीकल में स्टेबिलिटी बनी रहे, पावर का जो ट्रांसमिशन है वो इक्वी इक्विटी के हिसाब से बराबर रूप में चलता रहे, और जो पावर वहां पे गियर बॉक्स से मिल रही है, जिस आरपीएम पे मिल रही है, उसी आरपीएम पे उस स्पीड को डिफरेंशियल को ट्रांसफर कर देता है with the help of this shaft. इस शाफ्ट का काम वही है कि उस पावर को आगे फिर ट्रांसफर करना। तो ये होता है हमारा propeller shaft और propeller shaft का फंक्शन। थैंक यू दोस्तों।